जय हिंद दोस्तों। देखिए एसएससी की सबसे डिमांडिंग वैकेंसी, सबसे बेस्ट वैकेंसी जिसका इंतजार विद्यार्थी साल भर करते हैं, वो वैकेंसी फाइनली दोस्तों आ गई है। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार बहुत ही बड़ी संख्या में वैकेंसी निकला है। जी बिल्कुल दोस्तों, हम लोग बात कर रहे हैं SSC Cgl new vacancy 2022। ये जो वैकेंसी है 10 सितंबर को ही आने वाला था, लेकिन कुछ इश्यूज के कारण वो नहीं आ पाया। लेकिन 17 सितंबर यानी कल जो है, जब भी आप यह वीडियो देख रहे हो, 17 सितंबर को वैकेंसी आ गया है। 17 सितंबर से ऑनलाइन होना भी चालू हो चुका है, ठीक है, और चलेगा 8 अक्टूबर 2022 तक। टोटल पोस्ट की बात करें तो 20,000 के आसपास सीट है और ये सीट जो है बढ़ भी सकता आगे। तो इस वैकेंसी को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। तो कौन-कौन भर सकते हैं, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, कितना पैसा चाहिए, कैसे आप तैयारी करोगे, सारा डिटेल आप लोगों को इस वीडियो में हम बता देंगे। तो वीडियो पर आप लोग बस कंटिन्यू देखते जाइए। देखिए दोस्तों, SSC Cgl new vacancy 2022 निकल चुका है। टोटल पोस्ट की यदि बात करेंगे तो 20,000 प्लस आपका सीट है, 20,000 के आसपास सीट है। 20,000 के बाद भी यह सीट को बढ़ाया भी जा सकता है एसएससी के द्वारा, ठीक है। देखिए इसके बाद अप्लाई डेट की बात करेंगे दोस्तों, 17 सितंबर से लेकर के 8 अक्टूबर तक अप्लाई होगा। 17/9 से 8/10 तक इसका ऑनलाइन फॉर्म भराएगा। एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप इसका फॉर्म आसानी से भर सकते हो। समझ में आ गया। चलिए अब बात करेंगे फी, यानी इस वैकेंसी को भरने में आपको कितना पैसा देना पड़ेगा। तो देखिए, यदि आप जनरल हैं, ओबीसी हैं, ईडब्ल्यूएस हैं तो आपको 100 लगेगा। कितना लगेगा? ओनली 100 रुपीस। और यदि आप एससी हो, एसटी हो, फीमेल हो या पीएच हो, मतलब जो दिव्यांग भाई बंधु होते हैं, उनका कुछ भी पेमेंट इस पे नहीं लगता है। एसएससी का हर वैकेंसी में 100 रुपये लगता है जनरल और ओबीसी को और ईडब्ल्यूएस को, बाकी किसी को पेमेंट इस पे नहीं देना पड़ता है, ठीक है। एसएससी की हर वैकेंसी में 100 रुपये ही पेमेंट मांगता है। समझ में आ गया। चलिए अब बात करेंगे दोस्तों इसका एग्जाम कब होगा। तो देखिए एग्जाम होगा दिसंबर 2022 में। दिसंबर 2022 में यानी इसी साल इसका पहला एग्जाम ले लिया जाएगा जो टायर 1 होता है, यानी जो प्रीलिम्स परीक्षा है वो आपका दिसंबर में आयोजित किया जाएगा। समझ में आ गया। चलिए इसके बाद बात करेंगे एलिजिबिलिटी, इसको कौन भर सकता है। तो इसको भर सकते हैं ग्रेजुएशन वाले सभी विद्यार्थी। यदि आपने आर्ट्स से किया है, साइंस से किया है, कॉमर्स से किया है, आपका बीटेक है, टेक्नोलॉजी है, बीएससी है, कुछ भी है, कितनों परसेंटेज है, किसी भी यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन पास कर रखा है, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। आसानी से आप इसका फॉर्म फिलअप कर सकते हो। सिर्फ ग्रेजुएशन चाहिए, इसके अलावा कुछ भी इस पे स्पेशल मतलब सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, कोई एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, सिंपल आपका ग्रेजुएशन मांगा गया है, तो आसानी से आप इसको भर पाओगे, ठीक है। और एग्जाम आपका दिसंबर 2022 में होने वाला है।
लेकिन दोस्तों इस वैकेंसी को वही विद्यार्थी निकाल पाएंगे जिसकी तैयारी एकदम जोर शोर में होगी। और तैयारी जोर शोर में करने के लिए आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही, साथ ही साथ आपके अंदर क्या-क्या कमजोरी है इसको भी जानना पड़ेगा। आपको किस किस टॉपिक पर फोकस करने की ज़्यादा ज़रूरत है इसको भी जानना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको मॉक टेस्ट देना पड़ेगा दोस्तों। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों एज लिमिट, इस पे उम्र सीमा क्या मांगता है। देखिए 18 से 32 साल पोस्ट वाइज इस पे उम्र सीमा है। ऐसा नहीं कि 18 से 32 साल, 18 से 27 साल भी है, ठीक है। तो अलग-अलग पोस्ट में अलग-अलग उम्र सीमा इस पे रखा गया है। और एज जो है आपका कब से काउंट करेगा, एज ऑन 1 जनवरी 2022। 1 जनवरी 2022 से आपका उम्र देखेगा कि हाँ इस दिन आपका एज हुआ है कि नहीं हुआ है। तो आपको रिलैक्सेशन भी मिलेगा दोस्तों, ओबीसी वालों को 3 साल का छूट मिलेगा और एससी एसटी वालों को 5 साल का उम्र में छूट मिल जाएगा, ठीक है। अभी हम बताएंगे कि किस पोस्ट में क्या एज लिमिट है और डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से भी आप लोगों को बताएंगे कि इतना से इतना के बीच यदि आपका डीओबी है तब आप भर पाइएगा, ठीक है। सब चीज़ हम बता देंगे, ध्यान दीजिए, आपको दूसरा वीडियो देखने का कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा। देखिए दोस्तों बात करें अगला पोस्ट वाइज विभाग। इस वैकेंसी को भरने के बाद आपको जो जॉब मिलेगा वो किस विभाग में मिलेगा, किस मंत्रालय में मिलेगा, आपके पोस्ट का नाम क्या होगा। दूसरी बात है कि एज लिमिट और डीओबी, डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से आपको जानना जरूरी है कि किस पोस्ट में कितना डेट ऑफ बर्थ मांगा गया है, कितना एज लिमिट मांगा गया है, किस पोस्ट में मेरा नौकरी लगेगा, कौन सा विभाग में काम करेंगे, किस मिनिस्ट्री में काम करेंगे। इसके लिए मुझे आपको पीडीएफ दिखाना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में और फिर से यहीं हम वापस आएंगे और आगे का आपको सारा डिटेल बताएंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में। देखिए दोस्तों आपको हम एक एक पोस्ट के बारे में बताते हैं। पहले लेवल 8 की वेतन वाली पोस्ट के बारे में बात करें, असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर, यहाँ पर मंत्रालय दिया गया दोस्तों Indian audit and account department, group B का पोस्ट है, 30 साल से ज़्यादा उम्र नहीं चाहिए, ठीक है। इसके बाद असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर, ये भी डिपार्टमेंट वही है, ग्रुप बी का पोस्ट है, इस पर भी 30 साल से ज़्यादा उम्र नहीं चाहिए। इसके बाद नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो 3 से लेकर के 10, 11, 12 तक लिखा है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये सारे के सारे जो पोस्ट है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पद है। और यहाँ पर मिनिस्ट्री देखिए central secretariat service, intelligence bureau IB, ministry of railway, ministry of external affairs, ये सारा चीज यहाँ पर दिया। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ग्रुप बी का ये सारा वैकेंसी आपका होने वाला है। और एज लिमिट देखिए 20 से 30 साल, इस पे 30 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, 20 से 30 साल, 20 से 30 साल सारा का यहाँ पर दिया गया है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। इसके बाद इनकम टैक्स में भी यहाँ पर वैकेंसी है, इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स, देखिए डिपार्टमेंट सीबीडीटी है, ग्रुप सी का वैकेंसी है, 30 साल से ज़्यादा उम्र नहीं चाहिए। बाकी छूट तो आपको मिलेगा ही, एस सी एस टी को 5 साल, ओबीसी वालों को 3 साल छूट मिलेगा। यहाँ पर दोस्तों आप स्क्रीनशॉट ही ले लीजिए, मैं ज़्यादा बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा होता जाएगा क्योंकि बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों। यहाँ इसका सैलरी 35,400 से लेके 1,12,400 तक है।
Assistant divisional account sub inspector, statistical officer, यहाँ पर मिनिस्ट्री देखिए एनआईए है, आपका एमएचए है और सारा ग्रुप बी का पोस्ट है। एज लिमिट आपके इधर सामने में दिया हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये पे लेवल फाइव का वेतन वाला है, यहाँ पर ऑडिटर का पोस्ट है, 18 से 27 साल एज लिमिट इस पे मांगा गया है। इसके बाद बहुत सारा पोस्ट है दोस्तों जिस पे 18 से 27 साल आपका एज यहाँ पर मांगा गया है और कई सारे मिनिस्ट्रीज में वैकेंसी निकला है। टोटल 20,000 पोस्ट से ज़्यादा वैकेंसी है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं बोर्ड में और सारी चीज़ें समझ लेते हैं। तो दोस्तों जैसा आपने देखा जितना भी तरह का पोस्ट था सारा का डिटेल हमने आपको बता दिया। चलिए दोस्तों अब बात करेंगे सिलेक्शन का प्रोसेस, यानी चयन का प्रक्रिया इस पर क्या रहेगा, कैसे सिलेक्शन होगा, किन किन स्टेज से आपको गुजरना पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले होगा टायर वन, ठीक है। एसएससी जो एग्जाम लेता है ना उसको कहते हैं पीटी और मेंस नहीं कहते हैं, उसको कहते हैं tier one, tier two, tier three, इस तरह टायर फोर चलते रहता है। तो टायर वन होगा, टायर वन के बाद आपका टायर टू होगा, टायर टू के बाद आपका टायर थ्री होगा और टायर थ्री के बाद आपका स्किल टेस्ट होगा जो कि टायर फोर है, ठीक है। और हर पोस्ट में आपका स्किल टेस्ट नहीं होगा, कुछ कुछ पोस्ट में आपका टायर वन है, टायर टू है, टायर थ्री नहीं है। तो इस तरह से हर पोस्ट का अलग अलग सिलेक्शन प्रोसेस आपका है, ठीक है। देखिए टायर वन की यदि सिलेबस की बात करें, क्योंकि पहले तो आपको यही परीक्षा देना होगा, आपका पहला सामना इसी एग्जाम से होगा। तो टायर वन में आपका 100 क्वेश्चन पूछेगा। कितना क्वेश्चन आएगा? 100 क्वेश्चन का आपका एग्जाम होगा जो कि सीबीटी होगा, कंप्यूटर पे आपको टेस्ट देना पड़ेगा। 100 क्वेश्चन, 200 मार्क्स होगा, 100 क्वेश्चन 200 मार्क्स, यानी हर क्वेश्चन 2-2 मार्क्स का होगा। टाइम आपको मिलेगा 60 मिनट और 0.25 का आपका नेगेटिव मार्किंग होगा, यानी चार क्वेश्चन को गलत कीजिएगा तो एक नंबर आपका कट जाएगा। समझ में आ गया? ये हो गया टायर वन का पैटर्न। इसके बाद बात करें टायर वन में कहां कहां से क्वेश्चन आएगा, तो देखिए तो देखिए दोस्तों इस पे चार सेक्शन से मेनली क्वेश्चन पूछा जाता है। पहला आपका रीजनिंग, 25 क्वेश्चन रीजनिंग रहेगा। इसके बाद जीए, जनरल अवेयरनेस, तो जीए मतलब हो गया जनरल अवेयरनेस, इस पे आपका स्टैटिक जीके भी पूछेगा, आपका करंट अफेयर्स भी पूछेगा, तो मतलब जनरल नॉलेज सिंपल में कहें तो 25 क्वेश्चन आपका जीके जीएस से रहेगा। मैथमेटिक्स की बात करें तो 25 क्वेश्चन आपका मैथमेटिक्स से पूछा जाएगा, ठीक है, 25 क्वेश्चन मैथ से रहेगा और इंग्लिश से आपका रहेगा 25 क्वेश्चन। तो 25 गुना चार कितना हो गया, 25 चौका 100, 100 क्वेश्चन का एग्जाम होगा, 60 मिनट यानी पूरे एक घंटा का टाइम मिलेगा, 200 मार्क्स दिया जाएगा, माइनस मार्किंग 0.25 का होगा। समझ में आ गया? चलिए इसके बाद आपका होगा टायर टू। टायर वन में जो विद्यार्थी क्वालिफाई करेंगे, कट ऑफ को क्लियर करेंगे, उनका होगा टायर टू।
देखिए दोस्तों, यदि टायर टू की बात करें तो टायर टू का सिलेबस में 2022 में बदलाव कर दिया गया है, सिलेबस थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है दोस्तों। तो इसका मुझे स्पेशल वीडियो बनाना पड़ेगा, तो अलग से इसका डिटेल्ड वीडियो हम बना देंगे टायर टू का, टायर थ्री का और टायर फोर का, क्योंकि थोड़ी बहुत चेंजेस की गई है और क्वेश्चन आपका इस पर कम पूछा जाएगा। जैसे देखिए तीस तीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, जबकि दो में कुछ अलग सिलेबस था, तो इस पर बदलाव किया गया है। तो दोस्तों टायर टू का सिलेबस के बारे में एक नेक्स्ट वीडियो मुझे बनाना पड़ेगा स्पेशल फ्रेश तरीके से, क्योंकि सिलेबस में थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है।
और इस वैकेंसी को भरने के बाद आप एक ऑफिसर बनोगे, ठीक है। आप क्या कहलाओगे, पदाधिकारी कहलाओगे, आपको ऑफिसर इस पे बनाया जाएगा। चलिए इसके बाद बात करें दोस्तों सैलरी कितना मिलेगा इस वैकेंसी को भरने में, आपको वेतन यानी सैलरी कितना दिया जाएगा। तो देखिए यह आपका ग्रेजुएशन लेवल की जॉब है, ठीक है। आप इस पे ऑफिसर बनिएगा तो इस पे आपको लेवल फोर से, ध्यान दीजिएगा, लेवल फोर से लेवल एट तक का आपको सैलरी मिलेगा। लेवल फोर से लेवल एट, पच्चीस हजार पाँच सौ से लेकर के एक लाख इक्यावन हजार एक सौ के बीच आपका इनिशियल पेमेंट इस पे होगा। शुरुआती वेतन इस पे इतना रहने वाला है, ठीक है। और आपकी पोस्टिंग जो है भारत के किसी भी कोने में हो सकती है, इंडिया के किसी भी कोने में आपका पोस्टिंग हो सकता है। आप जहां चाहो वहां पर अपना जॉब ले सकते हो, बशर्ते आपको फॉर्म भरते समय वैसा जोन को चुनना पड़ेगा, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों एग्जाम सेंटर की, कि आपका परीक्षा कहाँ होगा। यदि आप बिहार के हैं तो आप क्या आपका परीक्षा बिहार में ही होगा? तो देखिए ये आप पर डिपेंड करता है कि आप किस जोन से भरते हैं। जैसे हम मान लेते हैं यदि हम सी आर जोन से भरते हैं तो मेरा देगा, जैसे बिहार में सेंटर रहेगा, यूपी में रहेगा। यदि हम एनआर से भर देते हैं तो नॉर्थ रीजन में आपका सेंटर होगा। यदि आप ईआर से फॉर्म को भरिएगा तो आपका सेंटर कोलकाता होगा, भुवनेश्वर होगा, या फिर आपका झारखंड में भी हो सकता है, है ना। उसी तरह से एसएससी को नौ या दस जोन में बांटा गया है। आप जिस जोन से फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा उसी जोन में आपका सेंटर होगा। ईआर से भरिएगा तो आपको कोलकाता भी सेंटर दे सकता है, ठीक है। तो दोस्तों एग्जाम सेंटर दिखाने से पहले आप सभी विद्यार्थियों से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आप SSC CGL की तैयारी करते हो और सरकारी जॉब चाहते हो तो और भी बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली है, उसका सारा अपडेट इस चैनल पर आप लोगों को हम देते रहेंगे। तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा और इस वीडियो को लाइक करके ही जाइएगा ताकि आगे भी आप लोगों को हम हेल्प कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं मोबाइल स्क्रीन में और देख लेते हैं क्या क्या एग्जाम सेंटर दिया गया है और सारी चीजें आप लोगों को बता देते हैं।
देखिए दोस्तों यहाँ पर सारा एग्जाम सेंटर दिया गया है। सबसे पहले एक एक जोन की बात करें तो सबसे पहला जोन है आपका सेंट्रल रीजन, जिसको कहते हैं सीआर, इस पे बिहार एंड यूपी में आपका सेंटर होगा। दूसरा है ईस्टर्न रीजन, जिसको कहते हैं ईआर, इस पे आपका अंडमान निकोबार आइलैंड, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम एंड वेस्ट बंगाल, इन राज्यों में आपका सेंटर होगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका है कर्नाटका केरला रीजन, जिसको के के आर बोलेंगे, इस पे आपका सेंटर हो सकता है लक्षद्वीप, कर्नाटका एंड केरला में, ठीक है। इसका नेक्स्ट आपका है मध्य प्रदेश रीजन, देख सकते हैं, इस पे आपका छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में आपका एग्जाम सेंटर होगा। इसके बाद आपका है नॉर्थ ईस्ट रीजन, इस पर आपका अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड एंड त्रिपुरा, इन राज्यों में आपका सेंटर होगा। और दूसरी बात है नॉर्थर्न रीजन, इस पे आपका दिल्ली, राजस्थान एंड उत्तराखंड में आपका एग्जाम सेंटर बनाया जाएगा। इसके बाद बात करेंगे नॉर्थ वेस्टर्न सब रीजन, जिसको एन बोलेंगे, इस पे आपका चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, लद्दाख एंड पंजाब, इन राज्यों में आपका सेंटर होगा। इसके बाद अगला है साउथर्न रीजन, इस पे आपका आंध्र प्रदेश, पुदुचेरी, तमिलनाडु एंड तेलंगाना, इन राज्यों में आपका सेंटर होगा। नेक्स्ट जोन आपका है दोस्तों वेस्टर्न जोन, इस पे आपका दादरा एंड नगर हवेली, दमन एंड दीव, गोवा, गुजरात एंड महाराष्ट्र, इन राज्यों में आपका एग्जाम सेंटर बनाया जाएगा। तो आप जहां से भी इंटरेस्टेड हैं वहां से फॉर्म भर सकते हैं और देख लीजिएगा आपका सेंटर कहाँ होगा। जैसे उदाहरण के लिए यदि आप ईस्टर्न जोन से भरेंगे तो आपका एग्जाम सेंटर इन शहरों में पड़ेगा। ठीक है, सारा का डिटेल दिया गया है।